हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए Against The Sky Supreme के लेटेस्ट एपिसोड को लेकर आ गया हूं। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को यह एपिसोड पसंद आएगा, तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए आप लोगों का बिना कोई टाइम जाके चलते हैं इस एपिसोड की तरफ। इस एपिसोड की शुरुआत में हम लोगों के तेनताई के फादर को दिखाया जाता है, जो कि इन सभी लोगों को बोलता है तेनयू ने जो कुछ भी बोला है वो सब कुछ सच है, क्योंकि एशियन टाइम में चार सीरीज होती थी फील्ड रिफाइनिंग की। इस बात को सुनने के बाद ग्राउंड में जितने भी लोग होते हैं वो सभी लोग बहुत ही ज्यादा शौक हो जाते हैं। लेकिन तभी तेनताई के फादर बोलते हैं सीरीज सिक्सटी फोर और सीरीज थर्टी टू के बारे में अब किसी को भी पता नहीं है, लेकिन मैं आप लोगों की जानकारी के लिए बता देता हूँ कि मध्यकाल में ऐसे बहुत ही ज्यादा कम लोग हैं जिसे सिक्सटी फील्ड रिफाइनिंग के टेक्निक के बारे में पता है। और इस बात को सुनने के बाद यहाँ पर फोर्थ एल्डर बहुत ही ज्यादा शौक हो रहे होते हैं। लेकिन तभी मास्टर टेनटाई के फादर बोलते हैं मैंने भी नहीं सोचा था कि तेनयू के पास इतना ज्यादा रेयर स्किल होगा, क्योंकि मुझे भी लगता था कि सिक्सटीन फील्ड रिफाइनिंग टेक्निक अब विलुप्त हो गई है, लेकिन आज मैंने अपनी आंखों से देखा है कि तेनयू इस चीज के बारे में जानता है कि सोलह पिल को कैसे रिफाइन किया जाता है और फ्यूचर में तेनयू ही हम लोगों के क्लाइंट को बहुत ही ऊंचाइयों तक लेके जाएगा। इस बात को सुनने के बाद तेनयू एल्डर को ग्रीट करता है। इसके बाद मास्टर तेनटाई के फादर फोर्थ एल्डर की तरफ बहुत ही गुस्से भरी नजरों से देखते हैं, जिसकी वजह से फोर्थ एल्डर बहुत ही ज्यादा डर जाता है। लेकिन तभी मास्टर तेनताई के फादर यहाँ से चले जाते हैं। इसके बाद ग्राउंड में जितने भी लोग होते हैं वो सभी लोग मास्टर तेनताई के फादर के चले जाने के बाद उसे ग्रीट करते हैं। इधर हम मास्टर तेनताई को देखते हैं जो कि दूर से तेनयू को देख रहा होता है और वो अपने मन में सोचता है मुझे अब तेनयू की पहचान को सबसे छुपा कर रखना होगा, क्योंकि वह एक बहुत ही ज्यादा रेयर जीनियस है। मास्टर तेनताई ये सब अपनी जगह पर सोच ही रहे होते हैं। लेकिन तभी हम लोगों को चीफ तैंग को दिखाया जाता है, जो कि यहाँ पर सभी लोगों को बोलती है कि यहाँ पर मास्टर तैंग ताई के फादर आए थे और उन्होंने खुद हम लोगों को बोला है कि तेनयू बहुत ही ज्यादा रेयर जीनियस है, इसलिए इस चीज में कोई भी शक नहीं है कि इस कॉम्पिटिशन को तेनयू ही जीता है, क्योंकि वह एक फर्नेस के अंदर में सिक्सटीन पिल को रिफाइन कर सकता है, जिसके बारे में आज तक किसी को भी पता नहीं था और इस चीज के बारे में मैंने भी आज ही सुना है, जो कि बहुत ही ज्यादा अच्छी बात है और इसलिए इस कॉम्पिटिशन को तेनयू जीत गया है। इस बात को सुनने के बाद जितने भी लोग ग्राउंड में होते हैं वो लोग बहुत ही ज्यादा खुश हो जाते हैं और वो लोग तेनयू के नाम का जय जयकारा करने लगते हैं। इधर हम तेनयू को देखते हैं जो कि अपने फर्नेस को अपने स्पेस रिंग में रख लेता है। इसके बाद चीफ तैंग फोर्थ एल्डर को बोलती है आप यहाँ पर इस कॉम्पिटिशन को हार गए हैं, इसलिए आपको यहाँ पर अपने शर्त के मुताबिक तेनयू की बातों को मानना होगा। लेकिन इस पर फोर्थ एल्डर कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं करता है। इस चीज को देखकर तेनयू फोर्थ एल्डर को बोलता है तुम डेनमार्क के फोर्थ एल्डर हो और तुम यहाँ पर सबके सामने ऐसे नौटंकी कैसे कर सकते हो। इस बात को सुनने के बाद फोर्थ एल्डर के मुंह से वॉमिटिंग होने लगती है और वो बोलता है तेनयू तुम्हारी यहाँ पर इतनी ज्यादा हिम्मत कैसे हो सकती है कि तुम मुझे यहाँ पर धमका रहे हो। इस पर तेनयू बोलता है मेरे मन में जो आएगा मैं यहाँ पर वो करूंगा, तुम यहाँ पर मेरा बिगाड़ ही क्या लोगे। इस पर फोर्थ एल्डर को बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ रहा होता है, लेकिन तभी एल्डर गुंगसुंग तेनयू को बोलता है तुम्हें इतना भी ज्यादा एरोगेंट फोर्थ एल्डर के साथ नहीं होना चाहिए, क्योंकि अब ये तुम्हारा होने वाला बड़ा भाई है, इसलिए तुम इसके साथ ऐसे बात नहीं कर सकते हो। और वो ये बोलने के बाद तेनयू के पास आ जाता है। तेनयू एल्डर गुंगसुंग को यहाँ पर ग्रीट करता है। इसके बाद एल्डर गुंगसुंग तेनयू को बोलता है आज तक मेरा कोई भी डिसाइपल नहीं बना है, इसलिए मैं आज तुम्हें यहाँ पर अपना डिसाइपल बनाना चाहता हूँ, इसलिए अब से मेरे साथी लोग भी तुम्हारे भाई बहन है और तेनयू तुम्हारे पास जितनी भी शिकायत है बस तुम उन सबको लिख दो, मैं उन सबको सुलझा दूंगा। और वो ये बोलकर यहाँ पर फोर्थ एल्डर को डराने लगता है कि तुम्हारे डिसाइपल ने ही पहले गलती की थी, इसलिए तेनयू ने उसे मार दिया था, इसलिए मैं तुमसे यहाँ पर पास्ट की बातों को नहीं करना चाहता हूँ और तुम यहाँ पर तेन्यू ने जो कुछ भी किया है उन सबको माफ कर दो। इस पर फोर्थ एल्डर भी झुककर एल्डर गुंगसू को ग्रीट करता है। इस चीज को देखकर ग्राउंड में जितने भी लोग होते हैं वो सभी लोग आपस में बात करने लगते हैं कि सच में तेन्यू की किस्मत बहुत ही ज्यादा अच्छी है, क्योंकि खुद एल्डर गुंगसुंग ने तेन्यू को अपना डिसाइपल स्वीकार किया है, जिसकी वजह से तेन्यू फ्यूचर में बहुत ही ऊंचाई तक जाएगा। ये लोग यहाँ पर ये सब बोल ही रहे होते हैं, लेकिन तभी हम लोगों को तेन्यू को दिखाया जाता है जो कि एल्डर गुंगसुंग को मना कर देता है, क्योंकि तेन्यू का पहले से ही मास्टर था, इसलिए तेन्यू ने यहाँ पर ऐसा किया था। लेकिन एल्डर गुंगसुंग इस बात को सुनने के बाद तेन्यू के ऊपर गुस्सा नहीं होता है और वो तेन्यू को बोलता है, इमोर्टल महल के दरवाजे हमेशा तुम्हारे लिए खुले हैं, जब भी तुम्हें मदद की जरूरत हो तब तुम हम लोगों से मदद मांगने के लिए आ सकते हो। इस पर तेन्यू एल्डर गुंगसुंग का शुक्रिया अदा करता है। इसके बाद एल्डर गुंगसुंग तेन्यू को बोलता है, तुम फ्यूचर में बहुत ही ज्यादा पावरफुल बने हुए क्योंकि मुझे तुम्हारे ऊपर भरोसा है और तुम्हें चिंता करने की जरूरत नहीं है। तुम्हें अगर किसी भी चीज की जरूरत हो तो तुम बेझिझक मुझसे मांग सकते हो। और तेन्यू, तुम भले ही शर्त को हार गए हो, लेकिन मैं तुम्हें दिलासा देता हूँ कि तुम्हें यहाँ पर कोई भी नहीं मार पाएगा और यहाँ पर जो कुछ भी हुआ है तुम उन सब चीजों को भूल जाओ, तभी हम लोग एक साथ अच्छी तरीके से रह सकते हैं। और वो ये बोलकर फोर्थ एल्डर की तरफ देखता है, जिस पर फोर्थ एल्डर बोलता है, यहाँ पर तो कुछ हुआ ही नहीं था और हम लोगों के बीच पहले भले ही लड़ाई हुई थी, लेकिन मैं अब इस चीज के लिए माफी चाहता हूँ और अब हम लोग एक दूसरे को एक दोस्त के रूप में जानेंगे। इन बातों को सुनने के बाद तेन्यू यहाँ पर बहुत ही ज्यादा गुस्से में आ जाता है और वो फोर्थ एल्डर को बोलता है, मैं तुम्हें कभी भी माफ नहीं कर सकता हूँ और मैंने इस शर्त को जीता है, इसलिए तुम मेरे सामने अपने घुटने को टेको, नहीं तो मैं तुम्हें मार डालूंगा। इस बात को सुनने के बाद जितने भी डिसाइपल होते हैं वो डिसाइपल लोग बहुत ही ज्यादा शौक हो जाते हैं और वो लोग आपस में बात करने लगते हैं कि तेन्यू पागल हो गया है। इस बात को सुनने के बाद एल्डर गुंगसुंग को भी बहुत ही ज्यादा गुस्सा आता है, लेकिन वो यहाँ पर तेन्यू का ही साथ देता है और वो फोर्थ एल्डर को बोलता है, क्या तुमने यहाँ पर तेन्यू के साथ कोई शर्त लगाई थी, तो तुम्हें तेन्यू की बात मानना ही होगा। लेकिन वो तेन्यू को भी समझाता है और वो बोलता है, फोर्थ एल्डर तुम्हारा सीनियर है, इसलिए यहाँ पर सबके सामने फोर्थ एल्डर तुम्हारे सामने कैसे झुक सकता है। लेकिन तेन्यू इस बात को सुनने के बाद भी कुछ समझने की हालत में नहीं होता है और वो फोर्थ एल्डर को बोलता है, तुम मेरे सामने झुकोगे या नहीं। इस बात को सुनकर एल्डर गुंगसांग फोर्थ एल्डर को बोलता है, तुमने जो शर्त लगाया था उसे पूरा करने का टाइम आ गया है। इस पर फोर्थ एल्डर भी अपने घुटनों के बल आ जाता है, लेकिन तेन्यू इस चीज को देखकर भी यहाँ पर खुश नहीं होता है और वो बोलता है, तुमने तो मेरे साथ शर्त लगाया था कि तुम मेरे पैरों के पास आकर अपने घुटनों के बल बैठोगे। इस बात को सुनकर फोर्थ एल्डर को ना चाहते हुए भी तेन्यू के पैरों के पास आकर अपने घुटने के बल बैठना होता है। इस चीज को देखकर तेन्यू बहुत ही ज्यादा खुश हो जाता है और वो बोलता है, अभी भी शर्त पूरी नहीं हुई, अभी मुझे तुम्हें मारना बाकी है क्योंकि हम लोगों ने यही शर्त लगाया था। तुम्हें चिंता करने की कोई भी जरूरत नहीं क्योंकि ग्राउंड में जितने भी लोग हैं वो लोग तुम्हारा मजाक नहीं उड़ाएंगे। और तेन्यू यह बोलने के बाद फोर्थ एल्डर को एक यहाँ पर मार देता है, जिसकी वजह से वह दूर जाकर गिरता है। इसके बाद तेन्यू फोर्थ एल्डर को बोलता है, तुम्हारे डिसाइपल ने मेरे भाई और उसके कुछ साथियों को मार दिया था, इसलिए मैं आज इस चीज का बदला तुमसे लूंगा और आगे बढ़ो और मेरे सामने फिर से घुटने टेको, क्योंकि तीन बार मारने की बात हुई थी। इस पर फोर्थ एल्डर को ना चाहते हुए भी तेन्यू के सामने झुकना पड़ता है और वो तेन्यू को बोलता है, आज तुम मेरे साथ जो कुछ भी कर रहे हो इस चीज का बदला मैं फ्यूचर में तुम्हारे साथ लूंगा। इस पर तेन्यू बोलता है, फ्यूचर का फ्यूचर में देखा जाएगा, फिलहाल के लिए अभी जो हो रहा है वो सब तो होने दो। और ये बोलकर दूसरा थप्पड़ भी इसके गालों के ऊपर मार देता है, जिसकी वजह से फोर्थ एल्डर दोबारा से दूर जाकर गिरता है और तेन्यू के इस अटैक की वजह से फोर्थ एल्डर यहाँ पर बहुत ही ज्यादा इंजर्ड भी हो गया होता है। लेकिन फोर्थ एल्डर दोबारा से तेन्यू के सामने जाने लगता है। इस चीज को देखकर सभी स्टूडेंट लोग भी शॉक होते हैं, लेकिन तभी तेन्यू फोर्थ एल्डर को बोलता है, ये थप्पड़ मेरे एल्डर लोगों के लिए, और वो ये बोलकर बहुत ही जोर से ये थप्पड़ मार देता है, जिसकी वजह से फोर्थ एल्डर ग्राउंड में जाकर गिरता है। और इस चीज की वजह से तेन्यू यहाँ पर बहुत ही ज्यादा खुश हो जाता है और वो फोर्थ एल्डर को बोलता है, अब तुम इसी समय जाकर मेरे भाई के कब्र के पास तीन दिनों तक बैठ कर रहो ताकि मेरे भाई की आत्मा को शांति मिल सके। इस बात को सुनने के बाद फोर्थ एल्डर भी यहाँ से चला जाता है, लेकिन वो बहुत ही ज्यादा गुस्से में होता है। इसके बाद एल्डर गुंगसुन चीफ टैंग को बोलता है, इस कॉम्पिटिशन को किन तीन पावरफुल डिसाइपल ने जीता है? इस पर चीफ टैंग बोलती है, फोर्थ एल्डर के डिसाइपल लोगों ने चैंपियनशिप को जीता है और फाइव एल्डर के डिसाइपल ने ट्वेंटी सिक्स रैंक को हासिल किया है। इस बात को सुनने के बाद एल्डर गुंगसुंग बहुत ही ज्यादा खुश हो जाता है और वो बोलता है, तब तो इस कॉम्पिटिशन को मेरे ही क्लैन के डिसाइपल लोगों ने जीता है, जल्दी से तुम मुझे इस चीज के बारे में और बताओ कि तीसरा डिसाइपल कौन है। और एल्डर गुंगसुंग के यह बोलने के साथ ही हम लोगों का ये एपिसोड हो जाता है खत्म। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को like. Thank you for watching.